हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 12 करेंगे, जो कि क्लास 8 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 1 सितंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet chapter 7 understanding marginalisations, minority and marginalisations. The constitution provides safeguard to religions and the linguistic minority as per the our fundamental rights. देखो क्या कहा जा रहा है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है, जो भी माइनॉरिटी है उनको क्या करता है, हमारा फंडामेंटल राइट ये कहता है कॉन्स्टिट्यूशन उनको क्या करेगा, सेफ गार्ड प्रोवाइड करेगा। मतलब उनके लिए क्या बना रखा है उन्होंने, सेफ गार्ड बना रखा है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई भी माइनॉरिटी है, माइनॉरिटी का मतलब कि जो भी पॉपुलेशन कम नंबर में है उसको क्या है, उसकी सेफ्टी का जो जिम्मा है वो किसने ले रखा है, कॉन्स्टिट्यूशन ने ले रखा है। The term minority is the commonly use for the refer communities that numerical small in relation of the rest of population. तो माइनॉरिटी का मीनिंग है कि ऐसी कम्युनिटी जो नंबर में क्या है बाकी पॉपुलेशन से कम है, उसे हम क्या कहते हैं, माइनॉरिटी कहते हैं। However, it is concept that goes well beyond number. It imposes issue of power. ये किस, ये सिर्फ नंबर का ही सिर्फ मैटर नहीं करता कि नंबर कम है, इसके अलावा पावर पर access of resources and has social and cultural dimensional. और क्या इसके अलावा डायमेंशंस पे डिपेंड करता है, उनके पास पावर कितनी है, उनके पास रिसोर्सेज कितने हैं, इन बातों पर भी निर्भर करता है कि अगर एक कम्युनिटी जिसके पास में क्या है ज़्यादा पावर है, ज़्यादा रिसोर्सेज है, वो क्या करता है दूसरे जो उसे हम क्या कहेंगे मेजोरिटी, और जिसके पास पावर या जिसका नंबर कम है, पॉपुलेशन जिनकी क्या है कम है, उसे हम क्या कहेंगे माइनॉरिटी। आगे देखिए क्या कहा गया है, in India constitution recognise that the culture of majority influence that the way in which society and government might be express themselves. अब देखो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या कहा गया, हालांकि ये कहा गया कि सब क्या है इक्वल है, लेकिन जिसकी मेजोरिटी होगी, जिस भी पॉपुलेशन की मेजोरिटी ज़्यादा होगी, वो कहीं ना कहीं क्या करती है गवर्नमेंट को इफेक्ट करती है, उसकी कल्चरल एक्टिविटीज़ क्या करती है गवर्नमेंट को इफेक्ट करती है। In such case same size can be disadvantage and lead to marginalisation of the relatives smaller community. इसका नुकसान किसको होता है, इसका डिसएडवांटेज किसका होता है, जिसकी कम्युनिटी ज़्यादा कम है, जिसकी क्या है जो कि क्या है माइनॉरिटी है। अगर मान लो दो टीम्स हैं, एक टीम्स क्या है ज़्यादा मेंबर्स है, एक टीम में कम मेंबर्स है, तो किसकी बात ज़्यादा आगे चली जाएगी, जिसकी ज़्यादा बात, जिसमें मेंबर्स ज़्यादा है उनकी बात आगे तक जाएगी, और जिसकी मेंबर्स कम है उनकी बात क्या रह जाएगी, आगे तक नहीं पहुंच पाएगी। तो उसका लॉस किससे होगा, इसका लॉस होता है कम जिसके मेंबर्स कम है या जो क्या है माइनॉरिटी है। The safeguard are needed to protect minority communities against the possibility to being cultural dominating by the majority. अब देखो क्या होगा, अगर एक पॉपुलेशन किसी एक धर्म को मान रहा है, जो कम जो माइनॉरिटी है वो किसी और धर्म को मान रही है, तो ज़्यादा किसकी वैल्यू मानी जाएगी, जो मेजोरिटी में है, तो चाहे कल्चरल हो, चाहे उनका कोई मतलब त्यौहार हो या कुछ भी हो, वो क्या होगा ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाएगा।
They are also protected themselves by the discrimination and disadvantage they may face. इसके अलावा क्या हो सकता है, डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है, भेदभाव किया जा सकता है, जिसकी ज़्यादा बात मानी जाएगी उसकी बात लोग ज़्यादा सुनेंगे, जल्दी सुनेंगे। तो ऐसा क्या हो सकता है, मेजोरिटी और मिनोरिटी, माइनॉरिटी में क्या हो सकता है, डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। Give certain condition community that are small number in relative to rest of the society may feel insecure about their life. जिसकी वजह से क्या होगा, जो माइनॉरिटी है वो अपनी लाइफ को कैसा फील करेंगे, इनसिक्योर फील करेंगे। Asset and wellbeing. The sense of the insecurity may get actually in the relation between majority and minority community are fraughted. अब देखो क्या कहा जा रहा है कि अगर ये दिक्कत और भी ज़्यादा कब पैदा हो जाएगी, जब माइनॉरिटी और जो मेजोरिटी वाली टीम है या माइनॉरिटी और वो जो मेजोरिटी वाली पॉपुलेशन है उनके बीच में क्या हो, तनावपूर्ण व्यवहार हो, तो ये दिक्कत उनके लिए जो सिक्योरिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब देखते हैं आगे क्या कहा गया है। The constitution provide these safeguard because it is committed to protecting India cultural diversity, promoting equality and justice. हालांकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उन्होंने, उन्होंने क्या किया, एक सेफ गार्ड बना दिया है। किस तरह से उन्होंने क्या कहा है, सबके लिए, चाहे किसी भी माइनॉरिटी मेजोरिटी किसी भी चीज़ से अगर इंडियन है तो वो क्या कहेगा, उसके साथ इक्वलिटी का बिहेव किया जाएगा और क्या किया जाएगा, उसके लिए जस्टिस क्या होगा, सेम होगा। As we have already read, the judiciary played the crucial role of the holding the law of enforcing fundamental right. हमारे सामने कुछ फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, वो सबके लिए क्या है, इक्वल है। Every citizen of India can approach the court if they believe there there are fundamental right have been violated. अगर उनके साथ लग रहा है कि उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो वो क्या कर सकते हैं, कोर्ट में अपील भी कर सकते हैं। अब बहुत ही आसान इसके क्वेश्चन आंसर है जो हम जल्दी से कर लेते हैं। What do you understand by the term minority communities? क्या समझते हो आप माइनॉरिटी कम्युनिटी का? तो यहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है। The right The term of the minority is the most commonly used for refer communities that are numerical small in the relation between the rest of the population. ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। अब हम करते हैं question number second. Why, why is the chance of minority communities being marginalized higher? क्या चांसेस है जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं उसके ज़्यादा हनन, मतलब उसके ज़्यादा उसको, अ, अ, मतलब उसको अच्छा फील क्यों नहीं होगा? अगर एक पॉपुलेशन ज़्यादा है, एक पॉपुलेशन कम है, तो उसके ज़्यादा चांसेस क्यों है हनन होने के? Question number third, how is the cultural diversity safeguard? किस तरह से जो कल्चरल डाइवर्सिटी को इंडिया क्या करता है, सेफ गार्ड करेगा? तो आइए इन दोनों क्वेश्चन का आंसर करते हैं। आंसर नंबर टू देखते हैं। The culture of the majority communities can influence the expression of the society and government. जो गवर्नमेंट है वो किससे, जो भी ज़्यादा मेजोरिटी में होगी उससे क्या होगी, उससे क्या होगी, प्रभावित होगी, एक्सप्रेस होगी। In such a situation marginalisation of the minority communities can be take place. तो उसकी वजह से क्या होगा, जो मार्जिनलाइज्ड माइनॉरिटीज़ हैं वो क्या होंगी, वो अपने आप को हनन महसूस करेंगे, मतलब उनको लगेगा कि हमारी जो इनसिक्योरिटी है वो बढ़ेगी। तो culture of the majority community can influence the expression of the society and the government. तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं आंसर नंबर थ्री। देखो आंसर नंबर थ्री में क्या कहा गया है। आंसर नंबर थ्री देखते हैं। The cultural diversity of India safeguarded by the establishment of the equality and justice in the constitution. Constitution के अंदर जो इक्वालिटी और जस्टिस का जो, अम, फंडा रखा गया है कि सबके साथ क्या होगा, जस्टिस होगा और इक्वालिटी होगी, उसकी वजह से हम कल्चरल डाइवर्सिटी को क्या कर सकते, कल्चरल डाइवर्सिटी को सेफ गार्ड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर फोर।
देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहा गया है, where can people of India approach if their fundamental right is violated. अगर उनकी फंडामेंटल राइट वायलेटेड होते हैं, उनका हनन किया जाता है, उनको कुछ नुकसान होता है, तो वो किस कहाँ जाके अपील कर सकते हैं? एवरी सिटीजन, यहाँ से लिख दीजिए फोर का, every citizen of India can approach the court if they believe they are their fundamental right have been violated. तो क्या हो गया, तो सीधा कोर्ट लिख दो इसका आंसर, या तो कोर्ट आ जाएगा या क्या आ जाएगा, आप लिख सकते हो, पूरा आंसर लिख दीजिए कि सब किस कुछ भी हनन होने पर वो क्या कर सकते हैं, अपना कोर्ट में अपील कर सकते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.